वेल्कम बेक टू माई चैनल फैंड से दीखिए जो आज हम आपके साथ डिजाइन शेयर करने वाले हैं वो एक वूलन पिलो कवर है यह देखिए इसको हमने क्रोश्या से बनाया है आप क्रोश्या अगर चूज करें तो अपनी वूलन के हिसाब से प्रोश्या ले ले मोटी वोल है तो आप मोटा क्रोश्या यूज करें पतली है तो आप पतला यूज करें देखिए इसको बनाने में ज्यादा टाइम भी नहीं लगता क्योंकि यह उगलन है और देखने में सुन्दर देखे कितना लग रहा है आप इसी डिजाइन के साथ जो है बैड सीट भी बना सकते है आज हम आपको सिखाएंगे यह पिलो कवर बनाना तो चले फ्रेंड्स देखते हैं हमने पिलो कवर कैसे बनाया इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें पंद्र से पहले ना लेते हैं देखे यहां पर हमने चैन बना ली है चैननानी नूर्मलल ह महीं हुआ ज्यादा टाइलिशनी करें लुज नहीं 25 में मिल्टिपल निस यह हमने तीर में चैन के लिए कि अ कि बिए कि腳 आखो में यहां फिट टीन बना ली है अब हम देखिए एक, दो, तीन, तीन चेन छोड़कर फोर्थ चेन में हम ये क्रोश्य हुक डालेंगे और यहाँ पर एक डबल क्रोश्य हम कर लेंगे, यह देखिए, इसके बाद हम नेक्स चेन में डबल क्रोश्या करेंगे, यहाँ पर हमें हर एक चेन में एक डबल क्रोशिया करना है देखें इस तरह से हम यह पूरी जो रो है फिर्स रो कम्प्लीट कर लेंगे देखें फ्रेंड्स यह पट्टी हमने बना ली है एक चेन में हमने एक बार्डबल क्रोशिया किया इस तरीके से पूरी पट्टी हमने बनाकर रेडी कर ली है यह द्यान रखें फ्रेंड्स आप जब भी आप यह डिजाइन बनाई या कोई भी डिजाइन बनाई जिस चीज के लिए आप बना रहे हैं तो सबसे पहले यहां पर जो हमने चेन डाली थी 75 अब चेन डाल ले और चेन डालने के बाद उसकी जो लेंद्ध है और नाप लें क्योंकि कभी-कभी उन थोड़ी मोटी बारिक हो जाती है मोटी उन जो है वह जल्दी कवर कर जाती है लेंद्ध को और जो बारिक में थोड़ा सा एक्स्टर हमको करना पड़ता है चेन लेनी पड़ती है तो आप उसकी अकोडिंग इसकी जो लंबाई है वह नाप लें और बाद यह स्टार्ट करें हमने फर्स्ट रोगश की बना ली है अब हम यहाँ पर यह सेकंड रोग बनाएंगे यह इसे हम टर्न करेंगे यह देखिए यहाँ पर हम तीन चैन मना लेंगे एक तो तीन कि यह दो हम आदा जो डबल कॉर्श यह में गिना जाएगा काउंट हो हमने तीन चैन मनाई है यह तो हम छोड़ देंगे नेक्ट पर स्वेद में हम एक तबल कॉर्श रर इंदेग़िएhd हर एक चैन में हम एक मदाबल कॉर्श कड़ रया के आया हलes इसके बोर्डर वाला पार्ट है नीचे का यहां से इसका यह बोर्डर भन जाएगा कि दिखे सेकेंड वह इसी तरीके से पूरी जो है कम्प्लीट करेंगे इस देखें फ्रेंट्स यह तूरों हमने कम्प्लीट कर ली है अब हम इसकी थर्ड रों गनाएंगे और यह देखें यहां पर यह तीन चेन हमने बना ली है इसके बाद हम यह वाली छोड़ देंगे नेक्स चेन में डबल क्रोश्या करेंगे देखें दो बार हो गया यहां पर एक चेन मना लेंगे और देखिए, यह वाला होल हमें छोड़ना है, इससे अगले होल में हम एक डबल क्रोशिय कर लेंगे, फिर से हमें एक चेन मनाएंगे, फिर यह वाला होल छोड़ेंगे, इससे अगले होल में हम डबल क्रोशिय कर लेंगे, यह देखिए, एक चेन मना लेंगे, यह वाला कर अगले होल में डबल क्रोश्य करेंगे देखें फिर से चेन बना लेंगे अब यह देखिए यह होल जो है इसे छोड़ कर इसे अगले होल में हम किẖ एक होजो फिर से इसी होल में धोजो है फिर시 inn करेंगे अ एक कुछने होल में धोजो हम इसी होल में चासे एक होल में ने चारव माज़ कर लिए फिर फिर से एक चेन मना लेंगे और यह देखे यह वाला होल छोड़ देंगे हम इसे अगले में एक डबल क्रोशिया एक चेन फिर यह वाला छोड़ देंगे इसे अगले में एक डबल क्रोशिया एक चेन मना लेंगे अब ये वाला होल छोड़ देंगे इससे अगले होल में हम एक डबल क्रोशिया करेंगे हमें छे डबल क्रोशिया लेने हैं देखिए एक दो तीन इसके बाद से हमारे तीन डबल क्रोशिया हो गए एक चेन लेंगे ये वाला स्किप करेंगे नेस्ट में हम ये डबल खूसिया फिर से एक चेन बनाएंगे यह वाला स्किप करेंगे नेस्ट में हम डबल खूसिया करेंगे इस दिजाइन के बाद हमने एक दो लूब तीन चार पांच छे चेबल क्रोश्य कर लिए एक ही चैन हमने हां बीच में बना ली और एक जो होल है इसको स्कीप कर लिया एक चीन बनाएंगे यहवाला इसकिप करेंगे इसी अगली में हम एक ही हुल में 4 बार डूबल क्रोश्य करेंगे एक दो तीन और यह चार्ट बिल्कोस हमने हां पर कर लिए यह देखे यह इसकी डिजाइन की बोडर के बाद यह देखे यह तो इसका बोडर हो गया बोडर के बाद की यह फर्स्ट रो है और इसी तरीके से पूरी रोहं कम्प्लीट कर लेंगे और जैसे हमने यहां पर यह बोडर बनाया है लास्ट में भी हम इसी तरीके से यहां पर यह बोडर बना लेंगे दिखिए सबसे पहले हम तीन चेन ले लेंगे एक दो तीन यहां पर हमें नहीं करना इसके पास वाले यहां पर हमें डबल क्रोश्य कर लेंगे यहां पर हमें एक चेन नहीं बढ़ानी है तीन बार डबल क्रोश्य हो गए चार देखिए पांच डबल क्रोश्य हो गए अब हम यहां पर यह देखिए जो चेन हमने बनाई थी यहां पर हम एक डबल क्रोश्य करने लेंगे देखिए अब यहां पर जो चार डबल क्रोश्य हमने एक होल में किये थी यह आ गए अब यहां पर हम चार चेन बना लेंगे एक, दो, तीन, चार चार चेन हमने बना ली अब ये दिखें इसके पास वाले होल में हम एक साथ ही एक होल में चार डबल कोर्शिय कर लेंगे एक, दो, तीन, और ये चार चार डबल कोर्शिय हो गए एक चेन बढ़ा लेंगे देखें, यहाँ पर हमने चार डबल कोर्शिय किये थे इस रो में थर्ड में हम दो डबल कोर्शिय करेंगे इसको छोड़ देंगे और इसको छोड़ देंगे बीच वाले दोनों हैं, इनके उपर हम एक एक डबल क्रोशिय कर लेंगे देखिए एक हो गया एक चेन बढ़ा ले अब यहाँ पर एक यहाँ पर करेंगे देखिए दो डबल क्रोशिय हो गए एक चेन बना लेंगे देखिए यह हम छोड़ देंगे और इसके पास वाले होल में देखिए यहां पर एकी होल में हमने चार डबल कोर्शिया किया हैं तो इसी के पास इससे पहले हम एकी होल में चार डबल कोर्शिया कर लेंगे एक दो तीन और यह चार चार डबल कोर्शिया हमने एकी होल में कर लिए देखिए यहां पर इसकी हमने फिर्स्ट रो कमप्लीट कर ली है अब हम सेकेंड रो गनाएंगे सबसे पहले हम तीन चेन लेंगे एक दो तीन देखिए यहां पर हमने तीन चेन बना ली अगले डबल कोर्शिया के ओपर हम एक डबल कोर्शिया दो बार डबल कोर्शिया हो गए दिखिए यहां पर हमें करना है तीन इसके उपर चार चार बार डबल कोर्शिया देखिए इसके उपर करेंगे हम यहां पर पांच बार डबल कोर्शिया हो गए अब हम यहां पर चार चेन ले लेंगे एक दो टीन चार अभी देखिए हमने एक होल में चार डबल कोर्शिया किये हैं तो इसके उपर को हम इसके पास वाले होल में चार डबल कोशिया कर लेंगे एक जिर हम नकर गए है अब यहां पर हम दो चेन बना लेंगे एक हैएं और एके दो तूलबनें अब यह वाला डबल क्रोशिया हम स्किप करेंगे और इसे अगले के उपर हम एक डबल क्रोशिया कर लेंगे फैस्ट में हमने यहाँ पर यह छे डबल क्रोशिया किये थे सैकेंड में हम यह चार करेंगे देखिए एक डबल क्रोशिया हो गया अब इससे अगले डबल क्रोशिया के के उपर तीन डबल क्रोशिया और अब इसके उपर यहाँ पर चार डबल क्रोशिया देखिए यह चार डबल क्रोशिया हमने कर लिए फिर से हम दो चेन बना लेंगे एक दो हो सऑ डो चेन हो गई देखिए डबल क्रोशिया है यह हम इस्किप करेंगे उसके पास वाले हओला और यह वाला हम पीछ वाली होने हम चार बार डबल क्रोशिया करेंगे एक तो तीन और ये चार चार दबल क्रोशिया हो गए देखिए अब हम यहां पर चार चेन मना लेंगे एक दो तीन और ये चार अभी देखिए इसके उपर को हमे चेन लेकर इसके पास वाले हूल में एक ही हूल में चार डूबल कॉंशिया कर लेंगे एक. कर दो कि थीन और यह चार रही ही ज़िए कि चार डूबल कुरोश्या हो गए दो चेन बना लेंगे एक कर क्था इसकी पास वाला इपर tror सिन्व करेंगेए इससे अगले में हम यहाँ पर इसके ओपर double crochet कर लेंगे एक एक इसके ओपर करेंगे दो इसके ओपर तेन और फिर इसके ओपर चार double crochet हो गए यह दिखे दो chain मना लेंगे एक दो अब यहाँ पर एक होल में हम चार बार डबल कोशिया एक दो तीन और यह चार यह दिखे जैसे हम यहाँ पर बनाया अब हम यहाँ पर बना लेंगे और यह सेकंड रो इसी तरीके से बनाते हुए कम्प्लेट करेंगे कि अब यहाँ पर इसकी हमने सेकंड डुव कम्प्लेट कर लेंगे फिरीके इसी तरीके से बनाया जैसे स्टाटिंग में बनाइका अब हम यहां से इसकी ठाड रो बनाएंगे सबसे पहले हम एक, दो, तीन चेन ले लेंगे, देखिए, एक चेन यह में, तीन चेन हमने ले ली, एक बार डबल क्रोश्या में इसको हम काउंट करेंगे, इसके अगली चेन में हम, एक डबल क्रोश्या, फिर इसके अगली चेन में डबल क्रोश्या, देखिए, तीन बार हो चार पांच डबल क्रोशिया हो गए हम यहाँ पर इसके उपर करेंगे हम यह देखिए एक डबल क्रोशिया है छे डबल क्रोशिया और यह जो चार चेन हमने लिए थी एक डबल क्रोशिया हम यहाँ पर कर लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ डिबल क्रोशिया हो गए अब हम यहाँ पर चार चेन बना लेंगे क्योंकि हमें इसके उपर को ले कर जाना है तो एक, दो, तीन, चार चार चेन हम ने बना ली अब यहाँ इसके पास वाले होल में यहाँ पर हम एक होल में चार बार डबल क्रोशिया करेंगे एक, दो, तीन, और यह चार चार डबल क्रोशिया हो गए फिर हम यहाँ पर दो चेन बना लेंगे एक, दो, दो चेन हमने बना ली देखे, दो चेन बना ली अब यहाँ एक, दो, तीन, चार चार डबल क्रोश्या है तो हम इसको छोड़ देंगे और इसको यह बीच वाले दो हैं इनके ओपर हम एक, एक डबल क्रोश्या करेंगे यहाँ पर हमें इस रों में दो डबल क्रोश्या करने हैं एक अब यह अगली चेन में करेंगे, दो, दो डबल कोर्षिया हो गए, दो चेन मना लेंगे, एक, दो, दीखिए, अब यहाँ पर हम एक ही होल में, चार बार डबल कोर्षिया करेंगे, एक, दो, तीन, और यह चार, चार डबल कोर्षिया हो गए, अब यहाँ पर यह देखे, चार डबल कोर्षिया आ गए, तो इसके उपर कोह में जाना है, यहाँ पर हम चार चेन ले लेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार चेन ले ली, तो देखिए, यहाँ पर यह जो चार चेन है, इसके यहाँ पर हम दूबल क्रोष्या बनाएंगे, एक और ये दू साथ ही हम दूबार धूबल क्रोष्या कर लेंगे, देखिए, फिर से हम चार चेन बना लेंगे, एक, दू, तीन, चार, क्योंकि हम इसके उपर को लिएक राना हैं, तो यह गैप हमें खतम करना है चार चीन मना कर अब यहां पर हम चार डबल क्रोश यह एक होल में कर लेंगे एक तो तो तीन और यह चार देखिए थर्ड रो हम इसी तरीके से कम्प्लीट कर लेंगे देखिए यहां तक हमने आपको बता दिया तो आगे भी हम जब डिजाइन आएगी ऐसे डिजाइन डालेंगे और इसको जो है थर्ड रो को कम्प्लीट करेंगे कि यहां पर इसकी हमने थ्र रो appropriate कर ली है कि अब फॉर्थ रो बनाएंगे हाँ है सबसे पहले हम यहां पर ठीज चेंग बना लेंगे एक दो कि इसको चोड़ ba some कि इससे अगली चेंड में हम यहां पर एक डबल कोश्या करेंगे दो डबल कोश्या हो effih एक एपए दो, तीन, चार, पांच, 21 के उपर, छे, और एक यहाँ पर बना लेंगे, साथ, साथ डबल कोर्सिया हो गए, यह देखिए, अब हम यहाँ पर चार चेन बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, अब यह देखिए, यहाँ पर, इस होल में हम, एक ही होल में चार डबल कोर्सिया कर लेंगे, एक, दो, तीन, और यह चार, चार डबल कोर्सिया हो गए, इस होल में, अब हम यहाँ पर दो चेन मनाएंगे, एक, दो, यह दो डबल कोर्सिया एक साथ हैं, इनको हम छोड़ेंगे, और यहाँ पर, इस होल में हम, एक ही होल में, चार डबल कोर्सिया कर लेंगे, दो हो गए, तीन, और यह चार, देखिए, फिर से हम, चार चेन मना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, देखिए, इसके उपर को लेकर आना है, अब हमने यहाँ पर, पिछली रो में, दो डबल कोर्सिया बनाएंगे, इसमें हम, चार डबल कोर्सिया बनाएंगे, एक डबल कोर्सिया, इसके उपर बनाएंगे, दो डबल कोर्सिया, इसके उपर, तीन डबल कोर्सिया, एक यहाँ उपर, चार डबल कोर्सिया, दो चेन बना लिए, सोरी हमें, चार चेन बनानी, दो हमने बना लिए, तीन, चार, अब यह स्किप करेंगे, और यहाँ पर, इस होल में हम, चार डबल कोर्सिया, एक, दो, तीन, और यह चार, दो चेन बना लिए, अब यह छोड़ कर, इसके पास यहाँ पर, एक होल में हम, चार डबल कोर्सिया करेंगे, दो, तीन, और यह चार, तो देखे, इस तरीके से यह, फोर्ट रो, कम्प्लीट करेंगे, देखे, इसके फोर्ट रो हमने कम्प्लीट कर ली है, अब हम यही से टर्ण लेंगे, और इसके फिफ्ट रो बना लेंगे, सबसे पहले हम, वही तीन चेन बना लेंगे, एक, दो, तीन, एक डबल कोर्सिया ही बन गया, अब इस अगली में, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, देखें, और इक यहां पर बना लेंगे, अब हम यहां पर, इनके बीच में, एक, तो, तीन, चार, चार डबल कोर्सिया बना लेंगे, चार बार, एक की होल में, चार बार डबल कोर्सिया बना लेंगे, यहां पर हमने, यह चार डबल कोर्सिया ऐसी होल भी कर लिए, अब हम यहां पर, चार चेन बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, वो यह देखें, यहां पर हमने, चार डबल कोर्सिया किये थे, इस रो में हम यह, छेंबार कर लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और यह चेंब, यह देखें, चेंबार डबल कोर्सिया हमने कर लिया, फिर से हम चार चेन मनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, अब यहां पर यह देखें, यहां पर इस तरीके से आ गए, इसके बीच में हमें यहां पर, एक ही होल में चार डबल कोर्सिया करने हैं, एक, दो, तीन, और यह चार, देखें, यह दिजाइन हमने आपको यहां तक दिखा दिए, आगे भी इसी तरीके से बनेगा, देखें, और यह हमारी फिट रो है, फिट रो हम इसी तरीके से कम्प्लीट करेंगे, और यह देखें, यहां पर, इस डिजाइन पर है अब, और यह फिट रो है, इसे हम कम्प्लीट करते हैं, देखें फ्रेंड्स, इसका फिट राउंड हमने कम्प्लीट कर लिया है, और ए यह रीपीट पैटन आपर से 6 तो हमस्का स्टाट करेंगे जैसे हम यहां से किया था यह देखिये कि अब हम यहां पर आ गए है यहां पर आ गया अब हम इससे आगे बनाएंगे भी तो कम्प्लेट कर चुके हैं अब यहाँ पर यह six द्रों बनाएंगे और यह देखें यह तीन चेन हमने बना ली अब यहाँ पर एक डबल क्रोश या दो डबल क्रोश या तेन चार पांच और यह छे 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 डबल क्रोश या हमने यहाँ पर कर लिया देखिए अब हम यहाँ पर दो चेन बना लेगे एक दो और यह देखिए इस ओल में हम चार डबल क्रोश या एक साथ करेंगे एक दो तीन और यह चार चार डबल क्रोश या हो गए चार चेन बना लेंगे एक दो तीन चार चार चेन हमने बना ली अभी देखिए अब इसको छोड़ कर यहाँ पर इस ओल में हम चार बार डबल क्रोश या कर लेंगे एक दो तीन और यह चार चार डबल क्रोश या हमने एक साथ कर लिया अब हम यहाँ पर दो चैन बनाएंगे एक दो ने देखिए यहां पर हमने छे बार काड़ ग्रोश किités इस रहों में हम यह चार बार करेंगे इसको चोड़ेंगे इसको और यह चार डबंको जो बीच वाले इनके ऊपर हम एक एकडवल क्रोशिये और यहां पर हम चार डबल Κ्रोशिया कड से Um देखे, एक हमने छोड़ दिया, दूसरे के उपर किया, दो, तीन, और ये चार, चार बार हमने डबल क्रोसिया कर लिया, एक इस साइड छोड़ दिया और एक इस साइड, दो चेंग मना लेंगे, और ये देखे, यहाँ पर ये एक होल में, चार बार हमने डबल क्रोसिया किया है, तो इस रो में हम एक यहाँ करेंगे, और एक यहाँ, इस वाले होल में करेंगे, एक, दो, तीन, और ये चार, देखे, जैसे हमने यहाँ पर किया है, अब हम यहाँ पर करेंगे, देखे, गडिजाइन, ये शिख्त रो हम इसी तरीकी से कम्प्लीट करेंगे, यह देखिए फ्रेंज इसके 6 त्रों हमने कम्प्लीट कर ली है अब हम इसके 7 त्रों बनाएंगे और जैसे हमने यहां से यहां से स्टार्ट किया था अब आगे भी हम ऐसी करेंगे इन देखिए अब हम यह देजाइन यहां पर भी बनाएंगे इस शायड को और इस शायड को भी देखते हैं यह देखिए सबसे पहले हम यहां पर 3 चैन बनाएंगे एक दो थो अधिर वाली चेन स्किप करेंगे देखिए अब इस यहले हूल में डालेंगे एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, छे बार हमने यहां पर डबल क्रोशिया कर लिया, यह दिखिए, अब हम यहां पर दो चैन बना लेंगे, एक, तो, और यहां पर, इस होल में हम चार बार डबल क्रोशिया करेंगे, दो, तीन, और यह चार, चार बार हो गया यहां पर, अब हम चार चेन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, और यह देखिए, यहां पर भी हमने एक साथ, चार बार डबल क्रोशिया किया है, और यहां पर भी बीच में यह चेन है, यहाँ पर हम यह दो बार डपल कुर्शीय करेंगे इन देखिए इस तरह से फिर से चार चैन लेंगे एक, तो, तीन, चार यहाँ पर हम चार बार डपल करेंगे जे देखिए दो तीन और चार यह देखे अब जैसे हमने यहां से यह देखे डिजाइन बनाया है अब यह यहां बनने वाला है यह यह दिजाइन यह वाला अब यहां पर बनेगा यहां पर हमने दो बार डबल कुरोशिया किया है इससे अगली जो रो है उसमें हम यहाँ पर चार बार करेंगे यह देखिए यहाँ से ऐसे हम यह देखिए लाइन बनी है अब यह लाइन ऐसे बनेंगी उसके बाद फिर ऐसे बनेंगी देखिए यह इसकी 7th row है इसी तरीके से complete कर लेंगे और इसके बाद हम इसको थोड़ा सा और बना कर आपको दिखाएंगे यह देखिए फ्रेंट्स यह डिजाइन हमने आपको दिखा दिया है यह देखिए इस तरह से बनेगा आप इसको इसी तरह से 25 इंच लंबा इसको बना लीजिए और उसके बाद यह लास्ट में बोर्डर जैसे हमने इस्टार्टिंग में बनाया इसके बाद हमें लास्ट में बनाना है इसके बाद यह complete हो जाएगा इसको पूरा करने के बाद आप इसका सेकंड पार्ट बना लीजिए इसके नीचे वाला पार्ट आप चाहे तो इसी तरीके से डिजाइन वाला बना लीजिए या उसको आप सिंपल बना लीजिए यह बोर्डर बनाना है साइड वाला भी बनाना है रोपर वाला भी बनाना है उसके बाद हम इसको सील देंगे यहां पर किनारी से किनारी मिला कर इसको हम सील देंगे आप चाहे तो करोशया से सील सकते हैं या इसको सुई से वैसे करोशया से अच्छे से सील जाए गा यह द कार्फल से करूंए हम डबल क्रोशिया करेंगीं जो बार हूं गया आ है do선 कि इंभा और चोथ ला हम यहां पर यह कि टृपल क्रोशिया कर लेंगे ज़ुआ कि दो ऋ यह त्युल्ट कर ने इधेolly कि इस फिर से इसको c Dimления यहां у सब्सक्राइब करना है इस तरह से फिर हम डबल कुर्श्या करेंगे है ने इस तीन बार और ये चोथी बार हम ट्रिपल क्रोशिया करेंगे ये देखिए इस तरह से फिर इसे स्किप करेंगे यहाँ पर ये हम हाप डबल क्रोशिया करेंगे इसके बाद ये डबल क्रोशिया दो बार हो गया तीसरी बार ये फिर से डबल क्रोशिया और ये चोथी बार हम ये यहाँ पर ट्रिपल क्रोशिया करेंगे ये देखिए इस देखिए ये आउट लाइन के बाद इस तरह से दिखेगा अगर आपको हमारी डिजाइन पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और वीडियो को शियर करें बैल आइगन को प्रेस करना ना भूले तो चलिए फ्रेंट मिलते हैं अगली वीडियो में थेंक यू